हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Quality Education के इस प्लेटफॉर्म पर। हम क्रैश कोर्स सीरीज चला रहे थे जिसमें भारतीय rajvyavastha हम देख रहे थे। तो भारतीय rajvyavastha का आज एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो ये आने वाला है। इसमें मैं सारी महत्वपूर्ण समितियों के बारे में बात करूंगा। संविधान सभा की जो समितियां थी उसके बारे में बात करेंगे। प्रारूप समिति के जो सदस्य थे जहां से एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछे जाते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। और चुनाव सुधार से संबंधित महत्वपूर्ण समितियां, हर एक दूसरे एग्जाम में चुनाव संबंधित जो भी समितियां होती है उसके बारे में सवाल पूछा जाता है, तो हम उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम संविधान सभा की जो प्रमुख समितियां थी उसके बारे में बात कर लेते हैं। संविधान सभा की प्रमुख समितियां और उसके साथ उनके अध्यक्ष भी। आप देखेंगे कि पटवार के सिलेबस में संविधान सभा का स्पेशल मेंशन किया हुआ है, तो वहां से भी डेफिनेटली एक सवाल तो जरूर पूछा जाना है, क्योंकि लगभग सात से आठ सवाल पॉलिटी से रहेंगे, केवल इंडियन पॉलिटी से। राजस्थान पॉलिटी से सात सवाल अलग रहेंगे, तो टोटल पॉलिटी से चौदह के आसपास सवाल पूछे जा सकते हैं। तो संविधान सभा से एक सवाल तो डेफिनेटली आएगा, उसमें से एक ये पूछा जा सकता है किसी भी समिति के बारे में। तो हम इसको शॉर्ट वीडियो में, एक बहुत छोटे से वीडियो में ये कवर हो जाएगा आज। सबसे पहले बात करते हैं संचालन समिति। तो कोई इनको याद रखना भी कोई मुश्किल काम नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट समितियां मैंने लिखी है और इनके अध्यक्ष आप आसानी से याद रख सकते हैं। सबसे पहले आ रहा है संचालन समिति, जिनके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब याद रखना कोई मुश्किल काम नहीं, आप जानते हैं संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे, तो उस संविधान सभा को संचालन करने का कार्य किसका होगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का ही होगा। तो उनके अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे। और भी कुछ समितियां थी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद उनके अध्यक्ष थे। पहले हम उन्हीं की बात कर लेते हैं, मैंने आगे कुछ और लिखा है, ये अलग अलग लिखा है, तो मैं पहले उनको देख लेता हूँ। एक तदर्थ झंडा समिति थी, उसके अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को ही बनाया गया 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। ध्यान रखना, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा जो वर्तमान में आज झंडा है तिरंगा, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया, स्वीकार कर लिया गया और ये तय कर लिया गया। तो तदर्थ झंडा समिति, झंडा किस प्रकार होगा, उसके अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया। और एक है प्रक्रिया नियम समिति, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब वो संविधान सभा के अध्यक्ष हैं, तो नियम कौन करे, तय करेगा? प्रक्रिया के जो भी प्रोसेस चलेगा उसके नियम भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही तय करेंगे। तो राज, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही उस समिति के अध्यक्ष थे। और देखते हैं संघ संविधान समिति। अब यहाँ पर क्या है कि जिन्होंने ये पीडीएफ तैयार की है, कंटेंट तैयार किया, उन्होंने इसको थोड़ा सही ढंग से नहीं लिखा है। मैं इसको आपको एक साथ बता देता हूँ जो भी साथ में है। संघ संविधान समिति और संघ शक्ति समिति, इन दोनों के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू। ध्यान रखना, संघ से संबंधित जो भी होगा, संघ के प्रधानमंत्री कौन है, मैं आपको याद रखने का तरीका बता रहा हूँ। संघ का कार्य संभालते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। संघ का मतलब है केंद्र, वो प्रधानमंत्री, इसलिए संघ संविधान समिति और संघ शक्ति समिति जब आएंगे तो उनके अध्यक्ष होंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रांत, प्रांतीय संविधान समिति की बात करेंगे, आप बताइए राज्यों का एकीकरण का कार्य किसने किया?
सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल उसके अध्यक्ष रहेंगे। आसानी से याद हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से जुड़ी समिति आप याद कर सकते हैं। जवाहरलाल नेहरू से संबंधित जो समिति है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि प्रांतीय संविधान समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल आप बता सकते हैं। अब बात करते हैं प्रारूप समिति। संविधान की सबसे महत्वपूर्ण समिति मानी जाती है, जिसको हम ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहते हैं, प्रारूप समिति इसको कहते हैं। उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। संविधान हम कहते हैं संविधान का निर्माता, संविधान का जनक और जननी जिनको कहा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। पूरे संविधान का जो प्रारूप तैयार करने का मुख्य कार्य किया वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और इनके संवैधानिक सलाहकार, यहाँ पर पूरे संविधान निर्माण में संवैधानिक सलाहकार सिर्फ बी एन राव का भी एक बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा था और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अब आगे हम नेक्स्ट ये भी पढ़ेंगे, प्रारूप समिति के जो सदस्य थे, टोटल कुल अध्यक्ष समेत सात सदस्य थे, उनके बारे में भी हम स्पेशली पढ़ेंगे क्योंकि इसके बारे में भी पूछा जाता है। वित्त एवं स्टाफ समिति, यहाँ इसको एक थोड़ा सा हम सही कर लेंगे। वित्त और स्टाफ समिति के जो अध्यक्ष थे वो भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे, इसको भी आप सही कर लेंगे ना। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद यहाँ पर हमने चार अलग अलग जगह पढ़ लिया था। वित्त और स्टाफ समिति का अध्यक्ष भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, क्लियर। उसके बाद आता है मूल अधिकार उप समिति, ध्यान रखना ये उप समिति है, एग्जाम में उप समिति के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। और अल्पसंख्यक उप समिति, इन दोनों के जो अध्यक्ष हैं, मूल अधिकार उप समिति जे बी कृपलानी और अल्पसंख्यक उप समिति के अध्यक्ष एच सी मुखर्जी। लेकिन ये है उप समिति, जब समिति के बारे में पूछा जाए कि इन दोनों समिति के अध्यक्ष कौन है, उप समिति के नहीं समिति, तो इन दोनों समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल ही होंगे। तो यहाँ पर आप वल्लभ भाई पटेल का नाम लिख सकते हैं, वल्लभ भाई पटेल। आपको खास तौर पर उप समिति को ध्यान में रखना है, लेकिन अगर समिति भी पूछा जाए तो मूल अधिकार, आपको ध्यान होगा कि 1931 का कराची अधिवेशन था, उसके जो अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने मूल अधिकारों को भारतीय संविधान में रखने की बात कही थी। वल्लभ भाई पटेल को ही बाद में मूल अधिकार समिति का अध्यक्ष बनाया गया, अल्पसंख्यक समिति का भी अध्यक्ष बनाया गया, लेकिन इनकी उप समिति के अध्यक्ष अलग अलग हैं। प्रक्रिया नियम समिति हमने पढ़ लिया था, और कार्य संचालन समिति इसके अध्यक्ष बनाए गए थे डॉक्टर के एम मुंशी, कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी, और ये प्रारूप समिति के भी सदस्य रहे थे। अब हम बात कर लेते हैं प्रारूप समिति के सदस्य। मैं आपको लास्ट में एक ट्रिक बताऊंगा, इस ट्रिक से आपको सारे सातों सदस्य के नाम याद हो जाएंगे। ड्राफ्टिंग कमेटी इसको हम कह सकते हैं, इंग्लिश में इसका नाम ड्राफ्टिंग कमेटी हो गया, तो ड्राफ्टिंग कमेटी भी आ सकता है हिंदी में लिखा हुआ। अब इसमें टोटल सात सदस्य थे अध्यक्ष सहित, उन सातों सदस्यों के नाम हम अब देखेंगे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो आप जानते हैं कि इस प्रारूप समिति जो सबसे महत्वपूर्ण समिति मानी जाती है उसके अध्यक्ष थे। आप मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे कि प्रारूप समिति का गठन कब हुआ और ये ये जो प्रारूप समिति के जो दिया गया प्रारूप उसको कब स्वीकार किया गया, वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे। दूसरा इनके सदस्य हैं एन गोपाल स्वामी अयंगर, तीसरे हैं अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, चौथे हैं कन्हैयालाल माणिक्यलाल मुंशी, डॉक्टर के एम मुंशी।
उसके बाद पांचवें हैं सैयद मोहम्मद सादुल्ला। छठे नंबर पर, छठे नंबर पर ध्यान रखना एन माधव राव, पहले इनके स्थान पर बी एल मित्र थे, बी एल मित्रा कह सकते हैं, बी एल मित्र थे, लेकिन थोड़े टाइम उनको बनाया गया, लेकिन थोड़े टाइम बाद ही वो स्वास्थ्य कारणों से दूर हो गए इस समिति से, और मैक्सिमम जो सारा काम किया वो एन माधव राव जी ने किया था। और सातवें नंबर पर आता है डीपी खेतान, लेकिन थोड़े टाइम बाद डीपी खेतान की भी मृत्यु हो जाती है। तो 1948 में इनकी मृत्यु के बाद टी टी कृष्णमाचारी को इस समिति का जो सदस्य है वो बनाया जाता है। तो ये सात सदस्य हो गए। अब इनको याद कैसे रखना है और कहाँ से सवाल पूछा जा सकता है वो मैं आपको बताता हूँ। एक तो अध्यक्ष का नाम तो आपको याद होने चाहिए। दूसरा ये सवाल पूछा जाता है, पूछा जाता है कि कौन इनमें से प्रारूप समिति के सदस्य नहीं रहे हैं या कौन इनमें से सदस्य रहे हैं, आपको चार ऑप्शन दिए जाते हैं। तो इनके सदस्यों के नाम याद रखने के लिए आप इस तरह से याद रख सकते हैं, A B D G K M. मैंने आपको इंग्लिश के ये अक्षर बताएं, A B D G K M, ठीक है। बी पर आप बी स्क्वायर कर दीजिए या बी टू कर दीजिए, क्योंकि बी नाम से हमें दो मिलेंगे। ए से हमने पढ़ा अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर, एक नाम हो गया। बी से आप दो नाम याद रखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, बी से शुरू होता भीमराव अंबेडकर, और बी से बी एल मित्रा, भी हमने पढ़ा पहले बी एल मित्र थे, ओके। तो दो यहाँ पर बी से हो गए। उसके बाद डी से डी पी खेतान, अभी हमने पढ़ा है डी पी खेतान, बाद में चेंज होंगे, इसके बारे में भी हम देखेंगे। डी पी खेतान। जी से बताइए गोपाल स्वामी अयंगर, के से बताइए के एम मुंशी, और एम से मोहम्मद सादुल्ला, इनका नाम मोहम्मद सादुल्ला, तो एम से मोहम्मद सादुल्ला। बस आप चार अक्षर याद रख लीजिए, आप सारों सातों सदस्य के नाम, सदस्य के नाम आपको याद रहते हैं, लेकिन कई बार पूरे एक साथ हम भूल जाते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ ये ए बी दोनों साथ में आते हैं, डी जी और के एम, ठीक है, ए बी डी जी और के एम, इससे आपको सातों सदस्य के नाम याद हो जाते हैं। अब और क्या सवाल पूछा जाता है, माधव राव बी एल मित्रा की जगह पर आए थे, पहले बी एल मित्र थे, बाद में माधव राय। अब यहाँ पर कथन से संबंधित सवाल पूछा जाता है कि माधव राव का स्वास्थ्य खराब होने से बी एल मित्रा को लिया गया, ये कथन कैसा है? ये कथन गलत है, और हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं कि बी एल मित्र पहले थे या माधव राव पहले थे, डी पी खेतान पहले थे या टी टी कृष्णमाचारी पहले थे। तो इनको आपको याद कैसे रखना है तो इसका भी बता देता हूँ। इसमें आप याद रखेंगे बी एल एम, अब जैसा क्रम है बी एल पहले आ रहा है, एम बाद में आ रहा है, इसका मतलब बी एल मित्र पहले आए थे और माधव राव बाद में आए थे। देखो बी एल मित्र में भी बी एल एम आता है, बी एल मित्रा, तो B L M, B L में बी एल यानी बी एल मित्र पहले आए थे, माधव राव बाद में आते हैं क्योंकि बाद में आ रहा है। इसी तरह से आप यहाँ पर याद रख सकते हैं डी पी टी। अब ये मेरे याद रखने का तरीका है, मैं इस तरह से याद रख सक रखता हूँ, आप भी इस तरह से याद रख सकते हैं। डी पी टी, डी पी टी आपने सुना होगा, डी पी टी के बारे में पढ़ा होगा। तो डी पी से डी पी खेतान और टी से टी टी कृष्णमाचारी, यानी डी पी पहले आ रहा है, टी बाद में आ रहा है, यानी टी टी कृष्णमाचारी बाद में आते हैं। क्लियर है? इस एक ट्रिक से आपको सारे सात सदस्यों के बारे में याद हो जाएगा। तो ये तो थे संविधान सभा से जुड़े हुए सारे समिति और उनके सदस्य। अब हम बात कर लेते हैं भारत में चुनाव सुधार से संबंधित समितियां। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में इनके बारे में काफ़ी कुछ पूछा जाता है।
पहले आती है तारकुंडे समिति। तारकुंडे कमेटी, वी एम तारकुंडे थे, उनकी अध्यक्षता में बनी थी 1974 में। मुख्य सिफारिश क्या थी, केवल हम उसकी बात करेंगे, और भी बहुत सारी सिफारिशें थी, लेकिन मुख्य सिफारिशें जो एग्जाम में पूछी जाती हैं, मतदाता की आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। पहले आपको ध्यान हो तो ये 21 वर्ष थी। इन्होंने सिफारिश दी कि मतदाता की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर देनी चाहिए। ये इसकी सबसे मुख्य सिफारिश थी और यही एग्जाम में पूछा जाता है। बाद में इकसठवां संविधान संशोधन, ये भी आप खास तौर पर ध्यान में रखना, बहुत बार पूछा जाता है। 1989 श्री राजीव गांधी जी प्रधानमंत्री थे उस समय, इस सिफारिश को लागू भी कर दिया और 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष मतदाता की उम्र कर दी गई। अब वर्तमान में 18 वर्ष ही होती है। इसके बाद है श्यामलाल शकधर समिति 1981। इन्होंने एक था कि मतदाता का परिचय पत्र होना चाहिए। आप देखते देखेंगे कि वर्तमान में हमारा वोटर आईडी होता है, वोटर कार्ड होता है, उसी वोटर कार्ड से हम वोट देते हैं। पहले ये नहीं होता था, तो कई फर्जीवाड़े भी होते थे, ठीक है। तो इन्होंने एक ये सिफारिश दी थी कि मतदाता का परिचय पत्र होना चाहिए। हालांकि ये बहुत बाद में लागू हुआ। टी एन शेषन साहब जब मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे, ये लगभग नब्बे का दशक था, तब जाकर वो मतदाता परिचय पत्र हमारे यहाँ पर शामिल किया गया, लेकिन ये सिफारिश भी बाद में मानी गई। संथानम समिति, आपने संथानम समिति के बारे में और भी पढ़ा होगा, के संथानम समिति 1964, जिसकी सिफारिश पर सीवीसी का गठन किया गया। इन्हीं संथानम समिति ने चुनाव सुधार से संबंधित भी अपनी सिफारिशें दी थी। इन्होंने कहा था कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता रखनी चाहिए, कि न्यूनतम अर्हता रखनी चाहिए हमारे जो भी विधानसभा सदस्य हो चाहे संसद सदस्य हो। क्या आज ऐसी योग्यता कोई है? संसद बनने के लिए कोई पढ़ा लिखा होना चाहिए जरूरी है क्या? क्या अनपढ़ बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, अनपढ़ आदमी बन सकता है। इसका मतलब है कि ये सिफारिश आज तक लागू नहीं की गई है और हमारे नेताजी क्यों चाहेंगे? हालांकि ऐसा नहीं है कि अभी भी आ, सारे अधिकांश लोग अनपढ़, ऐसा नहीं है, अधिकांश लोग पढ़े लिखे ही आते हैं, लेकिन फिर भी एक न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की इन्होंने एक सिफारिश की थी। हालांकि इसको माना नहीं गया। क्यों नहीं माना गया? इसके पीछे तर्क ये दिया जाता है कि लोकतंत्र में हर व्यक्ति को अधिकार है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो चाहे वो अनपढ़ हो, हर व्यक्ति को अपना एक राइट्स मिलना चाहिए। लोकतंत्र में हर व्यक्ति को चुनाव लड़ने का और वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए। अगर कोई अनपढ़ व्यक्ति रह गया किसी कारण से, वो कारण बहुत सारे हो सकते हैं, वो सरकार के भी कारण रह सकते हैं, समाज के भी कारण रह सकते हैं, है ना, तो उस व्यक्ति को उस कारण से वंचित नहीं किया जा सकता। ये सोचते हुए अभी तक सरकार ने लागू नहीं किया, ये सरकार के तर्क है। राजस्थान में भी आप देखेंगे सरपंच के लिए ये जो पंचायती राज के चुनाव थे उनके लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता रखी गई थी पहले, लेकिन यही तर्क देते हुए कि किसी भी व्यक्ति को, चाहे वो अनपढ़ रहा है, उस व्यक्ति को हम उसके राजनीतिक अधिकार से वंचित नहीं रख सकते हैं। क्योंकि आज भी आप देखेंगे कि 2011 की जनगणना के हिसाब से 50% महिला, बावन प्रतिशत महिला, हमारा बावन पॉइंट एक प्रतिशत साक्षरता है महिलाओं की, 2011 के हिसाब से मैं बता रहा हूँ।
इसका मतलब है कि हम 48% महिलाओं को वंचित रख रहे हैं चुनाव लड़ने से, अगर ऐसी शैक्षणिक योग्यता रख देते हैं। और पुरुषों में भी साक्षरता, तो राजस्थान में अभी या पूरे भारत की बात कर लो, साक्षरता पूरी 100% या 90% नहीं पहुंच पाई कि हम साक्षरता लागू कर दें और बहुत सारी बड़ी जनसंख्या को हम वंचित रख दें। ठीक है, तो कुछ आपको समझ में आया होगा यहाँ पर। अब इसके बाद दिनेश गोस्वामी समिति, इसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किससे था? चुनाव सुधार से संबंधित था। ठीक है, तो 1989, 1989 में यह समिति गठित की गई। क्या मुख्य सिफारिशें थी? एक तो इन्होंने कहा था कि हमें ईवीएम, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का प्रयोग करना चाहिए, बैलेट की जगह ईवीएम मशीन का प्रयोग होना चाहिए ताकि जो भी धांधली हो उसको रोका जा सके। दूसरा, उन्होंने कहा कि आरक्षण के लिए चक्रानुसार पद्धति भी होनी चाहिए, क्योंकि एक फिक्स सीट होती है उसमें उसी व्यक्ति का, जैसे राजस्थान में हम लेते हैं कि श्री गंगानगर है, बीकानेर है, वहाँ पर एससी सीट्स होती है, एससी कैंडिडेट ही वहाँ पर खड़ा हो सकता है। तो इन्होंने कहा कि चक्रानुसार होना चाहिए, एक बार इस जगह से ले रहे थे दूसरी जगह उससे तरह से। ऐसा क्यों? क्योंकि आप मानकर चलिए अगर बीकानेर से हमेशा एससी की सीट रहेगी, इसका मतलब वहां पर जो दूसरे वर्ग के लोग हैं वो कभी भी चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इसका मतलब हमने बाकी वर्ग के लोगों को चुनाव से वहां पर वंचित कर दिया है। तो उनकी सिफारिश ये थी, हालांकि अभी भी इस तरह की लागू नहीं किया गया है। टीएन सेशन समिति, टीएन सेशन बहुत जाने माने हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त, बहुत दमदार मुख्य निर्वाचन आयुक्त के तौर पर इनको जाना जाता है। ध्यान रखना ये 10वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे। हाल ही में क्योंकि इनकी मृत्यु हुई थी, लगभग एक साल से ज़्यादा का टाइम हो गया, तो 10वें मुख्य निर्वाचन आयुक्त रहे थे ये। और इन्होंने बड़ी संख्या में हमारे यहाँ पर राजनीतिक चुनाव सुधार किए थे और बड़े बड़े नेता इनसे कांपते थे, तो काफ़ी इनका नाम था टीएन सेशन समिति। तो उनके समय में एक समिति गठित की गई, तो उन्होंने ये सिफारिश दी कि एक से अधिक क्षेत्रों से चुनाव नहीं लड़े कोई भी नेता, ऐसी सिफारिश इनकी थी। देखो ये केवल समितियां सिफारिशें कर सकती है, सिफारिशें लागू करना सरकार का काम होता है, कार्यपालिका का कार्य होता है, सरकार अपने हिसाब से देखती है। इन्होंने कहा कि कोई भी जो नेता है वो एक से अधिक चुनाव क्षेत्रों से नहीं लड़ना चाहिए। पहले ये था कि एक नेता कई कई क्षेत्रों से चुनाव लड़ सकता था, बाद में इसको सीमित करके अब ये कर दिया गया कि कोई भी एक नेता दो से अधिक क्षेत्रों से चुनाव नहीं लड़ सकते हैं। आपने देखा होगा कि 2014 के चुनाव में जो हमारे वर्तमान में प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने दो क्षेत्र से चुनाव लड़ा था, वडोदरा से भी और वाराणसी से भी। 2019 के चुनाव में देखेंगे तो जो विपक्ष के नेता है राहुल गांधी जी, उन्होंने भी दो क्षेत्रों से चुनाव लड़ा, एक से वो हार गए थे, एक से वो जीते थे, तो दो क्षेत्रों का ऑप्शन मिला हुआ है। इन्होंने तो सिर्फ एक क्षेत्र के लिए बोला था, लेकिन अभी भी ये मांग जारी है। लेकिन फिलहाल वर्तमान में स्थिति है कि कोई भी नेता दो जगह से चुनाव लड़ सकते हैं। इसके बाद लास्ट इंद्रजीत समिति, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर भी आप इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं। 1998, इनकी जो मुख्य सिफारिश थी, इन्होंने कहा कि चुनाव खर्च है तो एक सार्वजनिक कोष बने, जो भी प्रत्याशी चुनाव लड़ रहा है उसके चुनाव का खर्चा सरकार दे। सार्वजनिक कोष का मतलब है कि सरकार को उनका खर्च वहन करना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि हर कोई व्यक्ति चुनाव लड़ सके। जो गरीब व्यक्ति होता है वास्तव में चुनाव में इतना खर्चा होता है, गरीब व्यक्ति तो बेचारा वो तो चुनाव लड़ ही नहीं पाएगा, तो उसके चुनाव के अधिकारों को हम वंचित कर रहे हैं। दूसरा एक तर्क ये भी था कि चुनाव में बड़े स्तर पर ब्लैक मनी इनका यूज़ होता है। अगर सरकार इस तरह का एक कोष बना देगी और एक स्ट्रिक्टली एक रूल्स बना देगी कि सारा जो पैसा होगा वो इन्हीं से खर्च होगा, इसके अलावा कोई पैसा खर्च नहीं हो सकता, तो हम काले धन पर भी रोक लगा सकते हैं। ये कुछ इस तरह से ये एक सिफारिश रखी गई। तो ये कुछ प्रमुख समितियां थी जो हमने संविधान सभा से जुड़ी हुई समितियां भी पढ़ी और चुनाव सुधार से, मुझे ये चुनाव सुधार की काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी क्योंकि कई एग्जाम में ये बार बार पूछी जा रही है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर शामिल किया। तो मेरे ख्याल से एक, एक छोटे से 15-20 मिनट के वीडियो में आपको काफ़ी चीज़ें यहाँ पर एक छोटे से वीडियो में काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम और किसी टॉपिक पर बात करेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा उस पर बात करेंगे। तो नेक्स्ट में हम वापस मिलते हैं। और आप सबसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, मैंने आपको पिछली बार भी कहा था, Quality Education का जो ऐप आपने डाउनलोड कर रखा है, अब आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि आपको इसे आगे भी ले जाना है। मैं अपनी तरफ से काम कर रहा हूँ, आपका अप्रिसिएशन मेरे लिए मोटिवेशन है। आप सबको इसको 5 स्टार रेटिंग भी देनी है। बहुत जल्द मैं कोशिश करूंगा कि बहुत जल्द बहुत सारे स्टडी मटेरियल, क्योंकि इसमें कुछ फंक्शन की और ज़रूरत है, बहुत जल्द ऐड करती जाएंगे। उसके बाद बहुत सारे स्टडी मटेरियल इस पर आपके फ्री में अपलोड हो जाएगा। क्लियर? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.